अस्सलामुअलैकुम। आज हम एक इम्पोर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि PastPapers में आ चुका है ERDiagram का। ये एक स्टूडेंट ने मेल किया और उसने कहा कि इस पेपर को आप सोल्व कर दें, तो आज हम ERDiagram के क्वेश्चन को सोल्व करने वाले हैं क्योंकि ERDiagram का जो चैप्टर है वो मुकम्मल हो चुका है, उसकी प्लेलिस्ट मौजूद है। इसके अलावा एक और PastPapers का क्वेश्चन हमने कर लिया है। ये क्वेश्चन अगर हम देखें तो बुक में मौजूद नहीं था, लेकिन अगर आपने बुक के हर एक टॉपिक को अच्छे से कवर कर लिया, समझ लिया और उसके बाद आपने उसके जितने भी प्रोजेक्ट थे बुक के अंदर वो भी कर लिए, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान है। ये सिर्फ आपने इसका समझना, ओवरव्यू लेना, आपको समझ आ जाएगी कि हमने ERDiagram pharmacy की कैसे बनानी है। अब चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ जो कि है ERDiagram का एक PastPapers का क्वेश्चन। सबसे पहले आपको बताया जाता है, मैंने हर एक वीडियो में बताया कि सबसे पहले आपने स्टेटमेंट पढ़नी होती है, लेकिन यहाँ पर देखिए तो आपको हाफ लाइन में स्टेटमेंट मिल रही है कि बस फार्मेसी की ERDiagram बना दे। अब फार्मेसी के अंदर है क्या, कौन सी एंटिटी है, क्या उनके रिलेशन है, क्या उनकी कार्डिनैलिटी है, मिनिमम मैक्सिमम क्या चीज, कुछ भी मेंशन नहीं है स्टेटमेंट में। तो इस तरह की स्टेटमेंट की जब ERDiagram बनानी होती है तो आपने खुद से देखना है कि फार्मेसी में क्या एंटिटीज हो सकती हैं, उनके क्या रिलेशन हो सकते हैं। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा आसान होता है दूसरों की निस्बत, क्योंकि आपने सिर्फ एक फार्मेसी देखा, उसमें क्या एंटिटी है, उसके हिसाब से आपने ERDiagram बना दी। अगर थोड़ी बहुत कमी बेशी भी रह जाती है, आप कोई एंटिटी मिस कर देते हैं जो कि इतने रिलेट नहीं करती, तो उससे कोई मसला नहीं होगा, लेकिन वो एंटिटी जो कि इम्पोर्टेंट है उनको आपने लाजमी से लिखना होता है। तो इस क्वेश्चन को आज मैं आपको सोल्व करवा देती हूँ और अगर आपको समझ आ जाए इस क्वेश्चन की तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी तरफ आते हैं। तो यहाँ पर आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये उन्होंने एक फार्मेसी की ERDiagram बनाई हुई है। अब फार्मेसी में होता है क्या, सबसे पहले हम फार्मेसी की एंटिटी को पकड़ेंगे और ये पूरी की पूरी ERDiagram को समझ लेंगे, आपने परेशान नहीं होना। ये जो फार्मेसी होती है ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें मेडिकल मेडिसिन बनाई जाती है। दोबारा से सुनिएगा, यानी ऐसी मेडिसिन, ऐसी ड्रग बनाई जाती है जो कि किसी इलाज में इस्तेमाल की जा सकती है, जिससे किसी का ट्रीटमेंट किया जा सकता हो। ऐसी मेडिसिन कहाँ पे मिलती है आपको? फार्मेसी से। ठीक हो गया, तो हमें फार्मेसी की समझ आ गई कि यहाँ पे कुछ मेडिसिन वगैरह रिलेट कर रही है जो कि किसी पेशेंट का ट्रीटमेंट कर रही है। अब जो ट्रीटमेंट कर रही है मेडिसिन, वो किसका कर रही है? मैंने अभी बोला आपको पेशेंट का कर रही है। तो पेशेंट को कौन बताएगा कि आप ये वाली मेडिसिन ले? यानी पेशेंट है, एक मरीज है, उसको कोई बीमारी है, अब कौन उसे बताएगा कि ये वाली मेडिसिन आपने लेनी है? और वो बताएगा जी डॉक्टर बताएगा। इसका मतलब हमें समझ आ रही है कि जो फार्मेसी में मेडिसिन मिल रही है ये कहाँ से मिलेगी? ये डॉक्टर रेफर करेंगे, बताएंगे ये वाली आप मेडिसिन लें, किसको? पेशेंट को। तो पेशेंट, डॉक्टर, फार्मेसी, अभी तक हमें ये वाली एंटिटी क्लियर हो चुकी है फार्मेसी के नाम के साथ ही। अब हम चलते हैं अपनी दूसरी एंटिटी की तरफ जो कि हमने अभी कहा पेशेंट। तो यहाँ पे आ चुका है जी पेशेंट। पेशेंट को कौन बताता है कि आपने ये वाली मेडिसिन लेनी है? यानी पेशेंट किसी डॉक्टर के पास जाता है, उसे बताता है कि मुझे ये वाला मसला है, ये वाली अलामतें हैं। डॉक्टर देखता है पेशेंट को और समझता है, या जो भी उसकी इंफॉर्मेशन में आता है कि उसे कौन सी बीमारी लाहक है, उसके मुताबिक वो उसे बताता है कि आपने कौन सी मेडिसिन लेनी है या फिर ड्रग लेनी है। उसके बाद वो ड्रग कहाँ से मिलेगी जी? फार्मेसी से मिलेगी। तो अभी तक जो चीज़ है वो सारी की सारी क्लियर हो चुकी है। अब हम देखते हैं पूरी की पूरी ER diagram को। तो यहाँ पे सबसे पहले पेशेंट है। पेशेंट एक एंटिटी है, इसलिए हमने इसे रेक्टेंगल में लिखा। अब उसके एट्रीब्यूट क्या हो सकते हैं? पेशेंट की आईडी क्या है, उसका नेम क्या है, उसकी सेक्स यानी उसकी जेंडर क्या है, एड्रेस क्या है, उसका कॉन्टेक्ट इन्फॉर्मेशन क्या है, क्या उसकी इंश्योरेंस है, मेडिकल इंश्योरेंस हुई है। तो ये वाले एट्रीब्यूट पेशेंट के हैं। इनमें से अगर आप कोई एक आधा भूल भी जाएं या कोई और एक आधा लिख भी दें तो कोई मसला नहीं, क्योंकि उन्होंने मेंशन नहीं किए, हमने खुद से ही लिखने हैं। तो सबसे ज्यादा जरूरी आईडी है क्योंकि ये एक प्राइमरी की है यहाँ पर। उसके बाद जो पेशेंट है वो ट्रीटमेंट किससे करवाएगा? डॉक्टर से करवाएगा। तो यहाँ पे सीन बाय लिखा है कि जो पेशेंट है उसे डॉक्टर देख रहा होगा या उसे डॉक्टर को दिखा रहा होगा। यहाँ पे आप ट्रीटमेंट भी लिख सकते हैं। उसके बाद जो डॉक्टर है वो उसे बताएगा कि किस टाइम पे कितनी मुकदार में मेडिसिन लेनी है। पेशेंट है, जो मरीज है, वो डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसे बताया कि ये वाली आपने मेडिसिन लेनी है या ड्रग लेनी है और किस टाइम पे कितनी लेनी है। तो यहाँ पर डॉक्टर का और ड्रग का क्या रिलेशन है कि वो इसे डिस्क्राइब कर रहा है ड्रग को, ठीक हो गया। तो यहाँ पर अब जो ड्रग है इसको आप मेडिसिन भी कह सकते हैं। ड्रग को कोई बना तो रहा होगा ना, ड्रग को कौन बना रहा है? ड्रग मैन्युफैक्चरर होते हैं जो कि ड्रग को बना रहे होते हैं। और यहाँ पर एक एट्रीब्यूट ड्रग का उन्होंने बनाया ट्रेड नेम, यानी ये ड्रग का लेबल होगा या ट्रेड नेम होगा कि कौन बना रहा है इसे, या फिर जो ड्रग के मैन्युफैक्चरर है, कंपनी है, उसके मुताबिक ये ट्रेड नेम होता है। अब यहाँ पर ड्रग तो मुख्तलिफ बन रही होती है, फार्मूला भी उनका सेम होता है, लेकिन कंपनी की बिना पर उनके नेम, उनके लेबल अलग से होते हैं। तो यहाँ पर ड्रग मैन्युफैक्चरर की बात करें तो उसका भी नेम होगा, वो एक कंपनी होगी जो कि उसे रन कर रही है, इसी तरह उसका एक एड्रेस भी होगा। अब यहाँ पर अभी तक जो चीज़ हमने यहाँ तक पढ़ी थी ऊपर तक, वो तो हमें समझ आ गई। पेशेंट डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसे बताया कि अब ये ड्रग लो। अब ये जो ड्रग है इसे बनाने वाले ड्रग मैन्युफैक्चरर है और जो इसे बना रहे हैं इनके साथ फार्मेसी कॉन्ट्रैक्ट करती है, यानी जो ड्रग है उसे बना ड्रग मैन्युफैक्चरर रहे हैं, वो कंपनी बना रही है और फार्मेसी उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करती है और उसके मुताबिक वो मेडिसिन बना रहे होते हैं, कंपोज कर रहे हैं, जो भी कर रहे होते हैं। उसके बाद ये फार्मेसी है, ये जो ड्रग है वो सेल कहाँ पे हो रही है, फार्मेसी पे सेल हो रही है। और फार्मेसी पे क्या होगा, एम्प्लॉय काम कर रहे होंगे जो कि आगे आपको ड्रग सेल कर रहे होंगे। यहाँ पे ड्रग की जगह आप मेडिसिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अभी तक जो हमने पढ़ा उसको हम अब समराइज करते हैं और एक सिंपल वे में पूरी की पूरी ERDiagram को समझते हैं। इसके अलावा एक और ERDiagram है इसी फार्मेसी की, वो भी देखेंगे और देखेंगे कि कौन सी चीज उसमें कम हुई लेकिन फर्क नहीं पड़ा, वो इससे भी ज्यादा आसान लगेगी आपको। तो यहाँ पर हम सबसे पहले पेशेंट की बात करते हैं। फार्मेसी में क्या होता है, मेडिसिन होती है। मेडिसिन किसको दी जाती है, पेशेंट को। पेशेंट को कौन बताता है कि आपने मेडिसिन कब और कितनी मिकदार में लेनी है, जो उसका इलाज कर रहा होता है, यानी डॉक्टर। तो पेशेंट है, सबसे पहले मरीज है, ये सारा काम मरीज के लिए हो रहा है, ठीक है जी। मरीज आया, उसे कोई बीमारी थी, वो डॉक्टर के पास आया, डॉक्टर ने उसकी बीमारी देखी, उसके मुताबिक उसने उसे बताया कि इस टाइम पे इतनी मिकदार में आपने ये ड्रग लेनी है। तो इसका मतलब इस रिलेशन की ये वाली क्या है जी, एट्रीब्यूट है। तो डॉक्टर के क्या एट्रीब्यूट हो सकते हैं, डॉक्टर का नेम हो सकता है, वो किस चीज़ का डॉक्टर है, वो आंख का डॉक्टर है, वो गले का डॉक्टर है, वो उसकी यानी वो किस चीज़ का इलाज कर रहा है, किस बीमारी का इलाज कर रहा है, इसके अलावा उसकी आईडी क्या है। तो यहाँ पे डॉक्टर है, उसकी आपने एट्रीब्यूट लिख दिए, आप उसकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन लिख सकते हैं, जीमेल लिख सकते हैं, कोई भी एट्रीब्यूट आप ऐड कर सकते हैं। ये उन्होंने वो बताए जो ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, क्योंकि हमें मेंशन नहीं तो हमने अपनी सोच के मुताबिक यहाँ पे एट्रीब्यूट ऐड करने हैं। उसके बाद डॉक्टर जी यहाँ पे भी यहाँ तक आ गए थे हम, ड्रग है। अब यहाँ पे जो मेडिसिन है उसका एक ट्रेडमार्क होगा, उसे बनाने वाली एक मैन्युफैक्चरर होगा, और जो ये ड्रग या मेडिसिन है उसे सेल किया जाएगा। सेल करते वक्त उसकी एक प्राइस होगी जिसके मुताबिक उसे सेल किया जा रहा है। वो फार्मेसी पे वो सेल हो रही है और फार्मेसी पे काम कर रहे कौन, एम्प्लॉय काम कर रहे हैं। तो एम्प्लॉय का नेम, उसकी आईडी हो सकती है, वर्क में शिफ्ट कब स्टार्ट हुई उनकी और कब उनकी ख़त्म हुई, काम करने का दौरानिया। इसी तरह फार्मेसी का भी एक एड्रेस होगा, उसकी आईडी होगी, नेम होगा, फैक्स होगा। इसी तरह अगर हम कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट जो किया जाएगा वो बताया जाएगा कि इतनी डेट से इस तारीख से इस तारीख तक हमारा आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट है, इस मेडिसिन का है, इतनी मुकदार में आपने देनी है, इसके अलावा आपने किसी को नहीं देनी। तो मुख्तलिफ तरह का कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है जिस पर ये दोनों कंपनी यानी फार्मेसी और ड्रग मैन्युफैक्चरर राजी होंगे और इनके दरमियान एक कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो ये फार्मेसी की बिल्कुल ईजी सी डायग्राम है, इसको आपने एक दो मरतबा देखना है। अगर हम कार्डिनैलिटी की बात करें तो आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी, लेकिन यहाँ पे लिखना जरूरी नहीं है। क्यों जरूरी नहीं है? क्योंकि हमें मेंशन ही नहीं किया गया, हमें सिर्फ कहा ERDiagram बना दे फार्मेसी की, तो आप यहाँ पर इसको मेंशन किए बिना भी ERDiagram बनाएंगे तो कोई मसला नहीं होगा। यानी आप नहीं यहाँ पे अगर लिखना चाह रहे या आप कॉन्फिडेंट नहीं है कि यहाँ पे मैनी आएगा वन आएगा तो आप ना लिखें। लेकिन अगर मेंशन हो स्टेटमेंट में कि एटलीस्ट वन या फिर मैनी या फिर ये मेंशन हो कि इस तरह का रिलेशन बन रहा है आपस में, आप इसको कार्डिनैलिटी को मेंशन करें तो फिर आपने लाजमी करनी होती है। लेकिन यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। फिर भी मैं आपको थोड़ा सा इसका बता देती हूँ कि जहाँ पर जैसा कि उन्होंने कहा कि यहाँ पर पेशेंट मैनी है और डॉक्टर वन है, यानी एक जो पेशेंट है वो एक डॉक्टर के पास जाएगा। ऐसा तो नहीं ना, अगर आपको बुखार होता है आप 3 डॉक्टरों के पास जाते हैं एक दिन में और तीनों की जो मेडिसिन है वो शाम को उन्होंने तीनों ने कहा था कि आपने ये खानी, अलग अलग मेडिसिन, आप तीनों मेडिसिन खा जाते हैं। ऐसा नहीं होता। आप एक डॉक्टर के पास जाते हैं, वो जो आपको मेडिसिन देता है आप उसके मुताबिक उसको खाते हैं, उसके बाद अगर आराम आ जाए ठीक, अदरवाइज हो सकता है फिर दूसरे डॉक्टर के पास जाए, लेकिन उस वक्त आप सिर्फ एक डॉक्टर से अपना इलाज करवाएंगे। तो इसका मतलब जो पेशेंट है वो एक डॉक्टर के पास जाएगा, लेकिन जो डॉक्टर है उसके पास मैनी पेशेंट आ सकते हैं, ज्यादा पेशेंट आ सकते हैं, ठीक हो गया। तो इस तरह से ये मैनी और वन वाला रिलेशनशिप यहाँ पे हर जगह मेंशन है, जिसे आप समझ जाएंगे। अब यहाँ पर आपको मैंने बताया कि ये लिखने की इतनी जरूरत नहीं है। अब दूसरी ER diagram की तरफ जाते हैं, जो कि यही है, फार्मेसी की ही डायग्राम है, लेकिन उसमें किया क्या है, उसने आसान बना दी, क्योंकि हमें मेंशन नहीं है तो हम उसे मजीद आसान बना सकते हैं। जैसे कि पेशेंट है उसकी एट्रीब्यूट हो गए, एक एंटिटी होगी, डॉक्टर है उसके एट्रीब्यूट हो गए, वो एक एंटिटी होगी। इसी तरह एक एम्प्लॉय है वो एक एंटिटी है, उसके रिलेटेड हम इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकते हैं, ये उसके एट्रीब्यूट हो गए। फार्मेसी है, ड्रग है। अब यहाँ पर जो मैन्युफैक्चरर वाली एंटिटी थी वो निगलेक्ट कर दी गई है, रिमूव कर दी गई है, उसे नहीं लिखा, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये भी ER diagram बिल्कुल वैलिड है, आप इसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल उन्होंने बता दिया कि डॉक्टर के पास मरीज गया, उसने उसे बताया कि ये वाली मेडिसिन लो, और वो जो मेडिसिन है वो सेल की जा रही है फार्मेसी पर, और फार्मेसी पर काम कर रहे हैं एम्प्लॉय। अब पिछली वीडियोस में कुछ कमेंट आए थे एक बच्चे के कि ये जो एंटिटी है क्या हम इनकी जगह चेंज कर सकते हैं? बिल्कुल आप कर सकते हैं। अब ये जो डॉक्टर की एंटिटी है इसको मैं उठाकर इधर लिख सकती हूँ और फिर सीन बाय का रिलेशनशिप इनके दरमियान में मेंशन कर सकती हूँ। ये जो आपने लिखना होता है ना, ये सारे का सारा आप इसकी जगह को चेंज कर सकते हैं, बस उनका लॉजिक चेंज नहीं होना चाहिए। जैसे कि पेशेंट है तो वो डॉक्टर के पास जा रहा है, उससे ट्रीटमेंट करवा रहा है, आप इस एंटिटी को उठाकर इधर लिखेंगे तो जो ये रिलेशनशिप है ये इनके दरमियान में लिख दें। इसी तरह ये जो पेशेंट है आप इसको इधर ले आए, डॉक्टर को इधर ले आए, लेकिन उसके बाद आपने बताना कि पेशेंट के बाद ये जो है ना प्रिस्क्राइब हो रहा है और डॉक्टर के बाद हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें आपने लॉजिकली लिखनी होती है, ये कोई मेंशन नहीं होता या कोई रूल नहीं है कि आपने पेशेंट के बाद इधर को मूव करना है या इधर को मूव करना है, लेकिन लिखें इस तरह से कि देख के समझ आ जाए कि ER diagram क्या बता रही है, क्योंकि इसका मकसद ये होता है कि हम ग्राफिकली इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट कर दें और आसानी से समझ आ जाए। तो हो सकता है आपको कोई यहाँ पे कंफ्यूजन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर कंफ्यूजन क्लियर हो चुकी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है, बहुत मुश्किल से टाइम निकालना पड़ता है और फिर आपके सामने ये वीडियो आती है। तो आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आप लाजमी से इस चैनल को शेयर कीजिएगा। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलेंगे और उसमें हम अब मैं कोशिश करूंगी कि जो हमारी नॉर्मलाइजेशन के क्वेश्चन है PastPapers के उनको सोल्व करें। तो ERDiagram के काफ़ी हो चुके हैं, इसके अलावा आप गूगल से सर्च करके खुद से भी कर सकते हैं। तो अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।